नमस्कार। महापुरुषों का कहना है कि कविता हमें बेहतर इंसान बनने में सहायता करती है। इसलिए ये जरूरी लगता है कि कविता सब तक पहुंचे, सब कविता को जाने और समझें। विशेष रूप से हमारी युवा होती पीढ़ी अर्थात किशोर बच्चे कविता से निकटता बनाएं तो एक बेहतर समाज के निर्माण में उनकी भूमिका सार्थक हो सकती है। किंतु ऐसा तभी संभव है जब हम ये जान लें कि कविता है क्या। कविता का एक छोर जहां कल्पना को आकाश की ऊंचाइयों तक ले जाने की क्षमता रखता है, वहीं जीवन का यथार्थ कविता को धरातल पर लाकर खड़ा कर देता है। यही अंतर्विरोध ही कविता का जनक है। कविता का भाव जगत छात्रों के लिए हमेशा से जिज्ञासा का कारण बनता रहा है। इस श्रृंखला के कार्यक्रमों में उनकी इन्हीं जिज्ञासाओं का उत्तर खोजने का प्रयास किया गया है।
डबराल की यह कविता एनसीईआरटी की कक्षा दस की हिंदी की पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग दो में संकलित है। आइए सबसे पहले सुनते हैं कविता पाठ। प्रस्तुत कर रही हैं सुश्री सबीला रसीद।
कविता का शीर्षक है Sangatkar. कवि हैं Manglesh Dabral. मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती वह आवाज़ सुंदर, कमज़ोर, कांपती हुई थी। वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार। मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से। गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में खो चुका होता है या अपने ही सरगम को लांघ कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में, तब Sangatkar ही स्थायी को संभाले रहता है, जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन जब वह नौसिखिया था।
तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई, उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को ढांढस बंधाता कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर। कभी-कभी वह यूं ही दे देता है उसका साथ, यह बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है और यह कि फिर से गाया जा सकता है गाया जा चुका राग। और उसकी आवाज़ में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊंचा ना उठाने की जो कोशिश है, उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए।
अभी आपने सुना कविता पाठ, प्रस्तुत कर रही थी सुश्री सबीला रशीद। अब हम Sangatkar कविता के महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे बीच उपस्थित हैं डॉक्टर अजय तिवारी। डॉक्टर अजय तिवारी दिल्ली विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में लंबे अरसे से हिंदी अध्ययन अध्यापन करते रहे हैं। डॉक्टर तिवारी भाषा, साहित्य और शिक्षण की दुनिया में महत्वपूर्ण नाम हैं। उनसे चर्चा कर रहे हैं डॉक्टर हरिमोहन शर्मा। डॉक्टर शर्मा दिल्ली विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के पूर्व अध्यक्ष रहे हैं। भाषा साहित्य शिक्षण में उनका विशिष्ट योगदान है। आइए देखते हैं उनकी बातचीत।
साथियों नमस्कार। आज हम समकालीन कविता के महत्वपूर्ण हस्ताक्षर Manglesh Dabral और उनकी कविता Sangatkar पर चर्चा करने जा रहे हैं। Manglesh Dabral प्रगतिशील चेतना के कवि हैं और समसामयिक समस्याओं पर अपनी कविता लिखते हैं। Manglesh Dabral की कविताओं पर चर्चा कर रहे हैं हमारे साथ डॉक्टर अजय तिवारी। डॉक्टर तिवारी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार।
नमस्कार डॉक्टर साहब।
डॉक्टर तिवारी, क्या ही अच्छा हो कि आप Manglesh Dabral जी का संक्षिप्त जीवन परिचय दे दें, जिससे कविता को समझने में मदद मिलेगी।
हाँ डॉक्टर साहब, Manglesh Dabral उत्तराखंड के रहने वाले हैं।
हम्म।
बहुत पहले दिल्ली आ गए, जैसे बहुत से लोग नौकरी की तलाश में आते हैं, और उन्होंने आने के बाद पत्रकारिता में काम शुरू किया और दिल्ली, लखनऊ, इलाहाबाद, भोपाल इत्यादि अनेक जगहों पर वे रहे इस सिलसिले में, और बाद में जनसत्ता नाम के अखबार में वो लंबे समय तक साहित्य संपादक रहे।
आते हैं। अच्छा। हम्म।
फिर उससे निकलने के बाद भी कई अखबारों में बराबर जुड़े रहे, कहीं कहीं वो जुड़े रहे और कला के अनेक माध्यमों से परिचित हैं और इस मायने में एक सुरुचि संपन्न व्यक्ति हैं।
जी। अच्छा। जी जी जी।
संगीत को, चित्रकला को और चीज़ों को, फिल्मों इत्यादि को अच्छी तरह समझते हैं।
फिल्मों इत्यादि को भी। जी। जी।
एक उल्लेखनीय तथ्य उनके बारे में यह है कि अमेरिका के आयोवा विश्वविद्यालय में एक सृजनात्मक कार्यक्रम होता है।
जी। हम्म।
उस कार्यक्रम में हिंदी के जो कवि गए हैं उनमें एक Manglesh Dabral भी हैं।
अच्छा। जी। अच्छा।
वहाँ से लौटने के बाद उन्होंने उसका एक बहुत अच्छा संस्मरण लिखा है, तो और वो बड़ा प्रशंसित हुआ हिंदी में।
हाँ, हाँ। अच्छा।
तो एक गद्यकार के रूप में भी मंगलेश की अपनी एक शैली है और कवि के रूप में भी उन्हें बहुत मान्यता प्राप्त हुई, इतनी कि उन्हें साहित्य अकेडमी पुरस्कार मिला है।
हम्म, हम्म। हम्म। जी, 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 आपने बताया।
तो और अभी भी मंगलेश लगातार सृजन का कार्य कर रहे हैं।
जी। क्या बात, क्या बात है। बहुत अच्छा जीवन परिचय दिया डॉक्टर तिवारी। कविता का शीर्षक है संगतकार।
जी
इस संगतकार शब्द का पहले अर्थ बता दें तो बेहतर रहेगा डॉक्टर साहब।
ठीक है डॉक्टर साहब। संगतकार, संगत और कार दो शब्द हैं।
जी।
संगत का अर्थ होता है साथ, तो जो साथ देने वाला है वो संगतकार है।
हम्म।
ये कविता संगीत के रूपक में लिखी गई है।
अच्छा। अच्छा।
तो संगीत में आप जानते हैं कि एक गायक होता है और कुछ उसके साथ आलाप में सहयोग करने वाले होते हैं, गाने में उसके धीमी आवाज़ में उसकी उसके साथ गाने वाले भी होते हैं और तबला, हारमोनियम, दूसरे चीज़ें बजाने वाले भी होते हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी।
ये जो उसके सहयोगी होते हैं ये संगतकार कहे जाते हैं।
जी, जी, जी। अच्छा, ये संगतकार।
एक छोटा सा वीडियो आप देखिए, इससे आसानी होगी बच्चों को समझने में कि संगतकार क्या होता है।
जी।
मुँह को कहाँ ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। मुँह को कहाँ ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। मुँह को कहाँ
तो तेरे पास में।
ना मैं मंदिर ना मैं मस्जिद, ना मैं
मंदिर ना मैं मस्जिद,
ना मैं मंदिर ना मैं मस्जिद, ना
ना मैं मंदिर ना मैं मस्जिद,
ना काबे कैलाश में। मुँह को कहाँ ढूंढे रे बंदे, मैं
तेरे पास में।
मुँह को कहाँ ढूंढे रे बंदे,
मैं तो तेरे पास।
क्या बात है डॉक्टर साहब, आप बहुत सुंदर वीडियो था। आ, अब आप इस कविता की व्याख्या कर दें तो उससे कविता स्पष्ट हो जाएगी।
हाँ डॉक्टर साहब, व्याख्या के पहले ये उल्लेख करूंगा कि इसमें जो व्यक्ति गा रहा था वो मुख्य गायक है, क्योंकि इस कविता में मुख्य गायक और संगतकार दोनों की भूमिका का विश्लेषण है।
जी। जी। अच्छा।
तो वो जो गा रहा था वो मुख्य गायक है, उसके साथ जो दूसरे लोग गा रहे थे या जो उसमें हाँ मतलब जो वाद्य बजा रहे थे, तो ये सारे लोग संगतकार कहे जाते हैं।
जी, जी, जी। अच्छा। तबला बजा रहे थे। हाँ, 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 हाँ। अच्छा।
और इनके बिना मुख्य गायक का भी कोई चमत्कार नहीं दिखाई पड़ता, प्रभाव नहीं दिखाई पड़ता।
हम्म, हम्म। हम्म,
इसलिए संगीत की कला में संगतकार की बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका है।
हम्म, हम्म।
कवि ने इस तरफ ध्यान आकर्षित किया है और इसी से कविता का मर्म समझने में भी, अर्थ समझने में भी सहायता मिलती है।
क्या बात है, आपने बहुत अच्छा जी। आसान जी जी। जी जी जी।
जैसे मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती।
हम्म। हम्म।
अब चट्टान जैसा इसलिए कि सबसे प्रमुख स्वर उसका है, ऊंचा स्वर उसका है और दृढ़ होता है वो स्वर, क्योंकि वही स्वर सबके सामने पहले जाता है और उसी का असर ज्यादा पड़ता है।
हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म। जी जी जी।
लेकिन उसका साथ देती वह आवाज सुंदर, कमजोर, कांपती हुई थी।
हम्म हम्म। किसकी? संगतकार की।
संगतकार की। अभी यहां नाम नहीं आया है, वह कह दिया कि एक तो चट्टान जैसी आवाज थी, लेकिन उसका साथ देती हुई एक और आवाज थी जो सुंदर, कमजोर, कांपती हुई थी, और इससे उस स्वर का महत्व और निखरता था।
क्या बात। हम्म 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 हम्म। जी। हाँ। जी। हम्म। जी जी जी।
वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब आप एक बात देखें कि मुख्य गायक और वो संगतकार या वह जिसको कहा गया है, दो हैं, तो एक की आवाज ऊपर है, एक की आवाज उसका साथ दे रही है।
जी। हम्म। जी जी जी। हम्म। हम्म। जी।
जो साथ देने वाला है वो या तो शिष्य है या छोटा भाई है या दूर का कोई रिश्तेदार है गरीब, जो पैदल चलकर सीखने आता है।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह एक पदक्रम है, छोटे बड़े का, नीचे ऊंचे का एक क्रम है दोनों के बीच में, यद्यपि दोनों गायक हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो कवि का ध्यान इस पर जाता है कि ये जो पदक्रम है इसमें जो नीचे है, जिस पर आमतौर से ध्यान नहीं दिया जाता, उसकी भूमिका क्या है, वो कौन है और उसकी भूमिका क्या है।
अच्छा। हम्म हम्म। हाँ। हम्म।
अब इसके बाद देखिए, मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से।
जी। हम्म। क्या बात है।
अब आप देखें कि सहायकों की आवाज मुख्य की आवाज के साथ हमेशा शामिल होती है।
जी। हम्म। हम्म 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 हम्म।
अब इन सहायकों को अगर जनता का प्रतीक माने, साधारण लोगों का प्रतीक माने, तो आप देखेंगे कि नायकत्व वही प्राप्त करता है जिसकी आवाज के साथ साधारण जनता की आवाज मिली होती है।
जी जी। जी। हम्म हम्म। हम्म। मिली जुली होती है।
हाँ, उस आवाज के मिले बिना वो महत्वपूर्ण नहीं होता, नायक नहीं बनता।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन यहाँ एक उल्लेख करने की चीज और है कि गरज गूंज, ये एक मुहावरा है, गरजना गूंजना।
जी। हम्म। हाँ हाँ।
तो यहाँ गरजना गूंजना मुहावरे को उन्होंने तोड़ के इस्तेमाल किया है और बहुत सार्थक इस्तेमाल किया है, क्योंकि गरज ये तो ऊंची है, उस गर्जना, गर्जन करना, और गूंज उसकी प्रतिध्वनि है, और प्रतिध्वनि हमेशा मूल ध्वनि से पीछे होती है, उसका परिणाम होती है।
हम्म हम्म। अच्छा। हाँ हाँ। हम्म। गर्जना गर्जना। हम्म जी। हम्म। अच्छा। हम्म। जी। पीछे होती है। हाँ।
तो संगतकार इसकी प्रतिध्वनि होता है मुख्य गायक की, संगतकार बनाया है, गरज की अनुगूंज है वो, है ना।
हम्म। अच्छा, गूंज को उन्होंने संगतकार से जोड़ा है। क्या बात है। जी जी। हम्म हम्म।
तो बहुत कलात्मक प्रयोग है और संगीत के की भाषा में है, संगीत के उसमें है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में खो चुका होता है, या अपने ही सरगम को लांघ कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में।
हम्म। जी जी।
अब यहां आप देखें, एक तो अनहद शब्द है, दूसरा अंतरा शब्द है,
हम्म। हम्म।
तीसरा इसके बाद तब संगतकार ही स्थायी को संभाले रहता है, स्थायी शब्द है।
जी। हाँ।
इन तीन शब्दों का संक्षेप में अर्थ जाने कि अंतरा तो वो होता है जैसे आपने पहले एक पंक्ति गाई, उसके बाद फिर एक उसका अनुच्छेद गाया, एक पूरा खंड गाया, फिर वो पहले वाला हिस्सा फिर लौटता है, पहले की जो टेक है जिसको टेक कहते हैं वो लौटता है।
जी जी। हम्म हम्म। अच्छा, एक खंड। जी। जी। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो ये जो बीच में गाते हैं वो है अंतरा, और जो चीज लौट के बार बार आती है वो पहली पंक्ति, वो टेक कहलाती है।
हम्म हम्म। अच्छा। हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म।
ठीक है, तो जब अंतरे की जटिल तानों और अंतरा कई पंक्तियों का होता है और उसकी ताने एक जैसी नहीं होती, काफी उलझाव रहता है उसमें, काफी भटकन रहती है उसमें, तरह तरह की ताने मिलाते हैं ना उसमें, तो वो तानों के जंगल में जब वो भटक जाता है तो उस समय या या एक काम और करता है कि अनहद में भटकता है अपने सरगम को लांग कर।
जी जी जी। हम्म। तरह तरह की तान होती हैं। हाँ। हम्म। जी। अच्छा।
सरगम मतलब सात सुरों की उसकी जो सीमा है, उससे कई बार गायक जब अपने उदात्त स्तर पे होता है, जब वो तन्मय हो जाता है गाते गाते, तो पार कर जाता है उस सरगम को।
हम्म। अच्छा। हाँ, तो पार कर जाता है। अच्छा।
अनहद का अर्थ है अनहद, यानी जहां सीमा नहीं है, वो इस सरगम की सीमा को पार करके ऊपर चला जाता है, जिसको उदात्त कहते हैं।
जी। अच्छा। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। अच्छा। हाँ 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 हाँ।
ठीक है, तो
नहीं, इसमें डॉक्टर साहब ये सरगम को लांघ कर थोड़ा सा इसे स्पष्ट करने।
सरगम मतलब वो जो सात सुरों की का दायरा है, उसको भी कई बार गायक लांघ जाता है।
जी। अच्छा। अच्छा।
जो उस उदात्त स्तर पर पहुंचता है वो है अन, अनहद। जहां हाँ, जहां जिसको व्यापक कहें आप, ये सीमा है वो व्यापक है, और महान गायक अक्सर अपने तन्मय होने के बाद उस सरगम की सीमा को लांघ जाते हैं, तो वो है अनहद।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ। जी। हाँ हाँ हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। जी।
उदात्त जिसको कहें आप, व्यापक कहें, ऊंचाई कहें, ये है।
जी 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 जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म, अच्छा।
तो अनहद में पहुंच जाता है सरगम को लांघ कर, तब स्थायी को, यानी जो उसकी मूल टेक है, जिससे जिस पर ये पूरा गीत टिका हुआ है, उस स्थायी को संभाले रहता है संगतकार ही।
हम्म। जी। हम्म। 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 अच्छा, मतलब मुख्य गायक तो पहुंच जाता है अनहद की तरफ, अब टेक है जी, गीत की टेक है, वो वही पकड़े रहते हैं।
ऊपर अनहद की तरफ, तो जो आधार है, आधार है, गीत की टेक है, उसको संगतकार संभाले रखता है।
आ, क्या बात है।
और इस तरह नीचे जो साधारण है और ऊपर जो उदात्त है, दोनों एक साथ मौजूद होते हैं।
जी। हम्म। हम्म हम्म। क्या बात है।
इसका बड़ा जादुई प्रभाव सुनने वाले पर पड़ता है।
हम्म, पड़ता है। जी जी जी।
तो ये है इसमें।
हम्म हम्म।
इसके बाद आप देखें एक जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछा पीछे छूटा हुआ सामान, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन जब वह नौसिखिया था।
जी। हम्म। हम्म। क्या बात है।
अब ये जो संगतकार होते हैं ये उसके सहायक भी होते हैं, यानी केवल गायन में नहीं, वैसे भी गायक उठ के चल देता है तो उसका सामान जो छूटा हुआ है उसको संगतकार लोग संभालते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म।
तो उसके एक तरह के चेले हैं, छोटे भाई जो भी हैं, तो उसकी सेवा भी करते हैं, उसकी सहायता भी, उसके इस रूप में सहायक हैं।
अच्छा। हम्म हम्म। हाँ, सहायता भी करते हैं। हम्म हम्म।
लेकिन इस सामान्य से विवरण के भीतर छोटी सी कविता में कलाकार ने, कवि ने एक और बड़ा अच्छा संकेत किया है कि जब वो सब सामान उठा के चलता है तो जैसे बच्चे छोड़ देते हैं अपना सामान, तो ये सामान कोई उठाता है तो ये उठाने वाले उसको उसका बचपन याद दिला रहे हैं।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। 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 हम्म, कि वो भी कभी इस तरह से सीखा था।
ये भी था जब वो नौसिखिया था, तो नौसिखुआ था, नौसिखिया था कहने का मतलब है कि मुख्य गायक भी क्रमशः सीख सीख के बड़ा हुआ है, गायक बना है।
हम्म। जी। हम्म। गायक बना है।
तो इसलिए जो संगतकार हैं ये भी ऐसा नहीं है कि बड़े गायक नहीं हैं या नहीं हो सकते हैं, क्रमशः पहुंच सकते हैं या पहुंचते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, ये भी क्रमशः वहां पहुंच जाते हैं। हम्म। जी जी, बहुत अच्छा।
ठीक है।
जी।
तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई, उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को ढाढ़स बंधाता कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर।
हम्म। हम्म। वाह वाह।
बड़ा अच्छा अंश है।
जी।
अब आप देखें कि वहां तो जटिल तानों में भटक के और फिर वो उदात्त में चला जाता है ऊंचाई में, यहां वो नीचे आता है।
हम्म। अच्छा।
जब आप निचले स्वर गाते हैं तो उसमें कई बार आवाज बैठने लगती है, यानी ध्वनि बड़ी धीमी हो जाती है।
जी जी जी। हाँ। जी।
तो जब आवाज साथ छोड़ने लगती है, प्रेरणा साथ छोड़ने लगती है, उत्साह अस्त होने लगता है, यानी जब उसकी आवाज कमजोर पड़ने लगती है तब, और राख जैसा गिरना ये स्वर का बिखरना है, स्वर का बिखरना है।
हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो जब बिखरने लगता है वो स्वर, तभी उसको ढाढ़स बंधाता हुआ मुख्य गायक को, तो वो यहाँ वो ढाढ़स बंधाता है, वहां वो स्थायी को संभाले हुए था और यहाँ ढाढ़स बंधाता है।
हम्म। हम्म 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 हम्म। जी। जी।
इस तरह संगतकार मूक मुख्य गायक को कई रूपों में सहयोग करता है।
हम्म। अच्छा डॉक्टर साहब, ये कि इसमें प्रेरणा साथ छोड़ती है, प्रेरणा साथ कैसे छोड़ने लगती है?
तो प्रेरणा साथ छोड़ने का मतलब है कि गाने में जो उसके उत्साह होता है, तो जब निचले स्वर पे आते हैं तो उत्साह ठंडा पड़ जाता है ना, तो ऐसा लगता है जैसे अंदर की प्रेरणा भी नहीं बची है, जबकि वो प्रेरणा से ही गा रहा है और तब भी गाएगा, लेकिन लगता है ऐसा कि छोड़ता हुआ, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई, छोड़ देती नहीं है, हु, हुई, ऐसा लगता है कि साथ छोड़ रही है।
जी। जी। हाँ हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ, नहीं बची है। हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म। हुई। हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कहते हैं तब कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर।
हम्म। वाह।
अब इसमें कहीं से शब्द बहुत सार्थक है, इसलिए कि ध्यान तो सभी सुनने वालों का मुख्य गायक पर रहता है, जो संगतकार है उसको तो लोग अनदेखा करते हैं, भूले रहते हैं।
जी जी। हम्म। हम्म। जी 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 जी।
तो इसलिए जो भूला हुआ था अचानक उसका स्वर सुनाई पड़ता है तो लगता है कहीं से उसका स्वर आ गया है, है ना।
हम्म आ गया हाँ।
तो ये जो कहीं से है ये बड़ा सार्थक है, क्योंकि सब उसे भूले रहते हैं, ठीक है।
जी जी। हाँ। सार्थक सटीक है। जी जी जी। हम्म।
अच्छा, अब आप देखें कि वो जो है ढाढ़स बंधाता है, इस तरह से मुख्य गायक को संभालता है, इसलिए संगतकार को भी प्रतिभाशाली और कुशल मानना चाहिए।
जी। अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
कभी-कभी वह यूं ही दे देता है उसका साथ, यह बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है, और यह कि फिर से गाया जा सकता है गाया जा चुका राग।
हम्म। हम्म। राग, क्या बात।
ये तीसरा रूप है जहां वो, यानी जो राग गाया जा चुका है उस राग को फिर से गाया जा सकता है, ये उसको बोध कराता है।
हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म।
तो संगतकार की भूमिका जीवन के क्रम को बार-बार लाने वाली है।
जी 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 जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी।
इसके बाद इसका अंतिम अंश है जहां कवि इस पूरी कविता का एक निचोड़ सा पेश करता है और उसकी आवाज में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊंचा ना उठाने की जो कोशिश है, उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए।
जी। हम्म। अच्छा। हम्म। जी। हम्म। हम्म। अच्छा।
आप देखें कि इसमें दो शब्द ध्यान देने लायक हैं, हिचक और कोशिश।
जी। जी। अच्छा।
इसका मतलब है कि वो आवाज ऊंचा उठा सकता है लेकिन उठाता नहीं, लगता है कि जैसे हिचकिचा रहा है, लेकिन वो हिचकिचाहट असल में उसकी एक कोशिश है कि आवाज ऊंची ना उठाए।
हम्म। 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 हम्म।
तो जो उसकी कमजोर आवाज है वो जानबूझ के कमजोर रखी गई आवाज है, इसलिए कि मुख्य गायक तो वो है, ये संगतकार है, तो संगतकार की आवाज मुख्य गायक से ऊपर नहीं हो सकती।
हम्म। क्यों? हम्म। अच्छा। हाँ। जी।
तो यह अपनी इस भूमिका, इस जिम्मेदारी को बहुत अच्छी तरह समझता है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
कहते हैं कि इसको उसकी कम विफलता नहीं, असफलता ना समझिए, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए।
हम्म। अच्छा।
यानी जो समाज में साधारण लोग हैं, साधारण मनुष्य हैं, उनकी मानवीयता को पहचानने की जरूरत है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ये कवि की विचारधारा, कवि की सामाजिक दृष्टि है जो सा, सामने नहीं होते हैं किसी भी उपलब्धि में।
हम्म। हम्म। जो सहायक की भूमिका हो, में होते हैं वो भी महत्वपूर्ण होते हैं।
जी, जो किसी भी उपलब्धि में उपलब्धि प्राप्त करने वाला होता है वो अपने आप उपलब्धि नहीं प्राप्त करता।
हम्म। जी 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 जी।
जो सहायक की भूमिका में होते हैं, जो साधारण लोग होते हैं, उनका भी एक महत्व है, उनको भी पहचानना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इस तरह पूरी कविता समाज के एक रूपक में बदल जाती है।
जी जी जी। हम्म। हम्म हम्म। क्या बात है।
तो वर्णन तो संगीत के दृश्य का है, लेकिन उसके माध्यम से समाज में जो नायक की स्थिति में है और जो सहायक की स्थिति में है, उनके बीच के संबंध को भी स्पष्ट करती है, परिभाषित करती है।
हाँ। हम्म। हाँ। स्पष्ट करती है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है।
ये इस कविता की बहुत बड़ी विशेषता है डॉक्टर साहब।
वाह डॉक्टर साहब, मेरा एक छोटा सा प्रश्न है, सारांशतः इस कविता का मूल संदेश क्या है, ये थोड़ा सा बता दें तो बेहतर रहेगा।
डॉक्टर साहब देखें कि जैसे अंतिम पंक्तियों में जो उन्होंने कहा है कि उसकी हिचक साफ सुनाई देती है, आवाज ऊंची ना उठे इसकी वो कोशिश करता है, तो ये उसकी असफलता नहीं है, ये उसकी मानवीयता, मनुष्यता है कि वो अपनी आवाज़ ऊंचे नहीं उठाता, क्योंकि उसकी भूमिका निर्धारित है, वो अपने को साधारण या संग सहायक के रूप में।
जी। हम्म। जी। हम्म। मनुष्यता किस तरह से है, मतलब थोड़ा सा जी।
मनुष्यता इस तरह की, अगर वो जो निर्धारित संबंध है उसको तोड़ता है और मुख्य गायक से ऊपर अपनी आवाज़ ले जाता है तो सारी बात नष्ट हो जाएगी।
हाँ हाँ। हम्म। अच्छा। हाँ।
यानी हर एक की अपनी भूमिका होती है, इसमें जिसकी भूमिका सहायक की है वो महत्वहीन नहीं है, वो बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
वो सहायक रहता है तभी जो समाज में नायक है वो कुछ उपलब्धियां प्राप्त करता है, उस सहायक के बिना वो उपलब्धियां नहीं प्राप्त कर सकता है।
हम्म। हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म। प्राप्त कर सकता है, बिल्कुल।
जैसे परिवारों के भीतर आप देखिए कि परिवार के सभी सदस्य सहयोग करते हैं तब एक व्यक्ति कोई बड़ा काम करता है।
हाँ। हम्म। जी जी जी।
इसी तरह समाज में है, किसी भी क्षेत्र में आप ले लें, राजनीति में ले लें, दर्शन में ले लें, इतिहास में ले लें, साहित्य में ले लें, कहीं ले लें, तो जो उपलब्धि प्राप्त करता है वो अकेले नहीं करता, वो अनेक मनुष्यों के सहयोग से कोई उपलब्धि प्राप्त करता है।
अच्छा। जी। हम्म। हम्म। अच्छा। हाँ, दिखता है कि अकेले प्राप्त कर रहा है, परंतु हाँ।
उपलब्धि उसकी दिखाई पड़ती है, लेकिन उस उपलब्धि के लिए जो सहायक होते हैं हम उनको भूले रहते हैं।
जी।
कवि कहता है उनको भूलना नहीं, उनके महत्व को स्वीकार करना, ये हमारी मनुष्यता भी है।
क्या बात है। हम्म। जी। क्या बात है।
और इस तरह इस कविता के माध्यम से साधारण मनुष्य के महत्व और सम्मान को कवि ने प्रतिष्ठित करने का प्रयास किया है और एक अच्छे कलात्मक रूपक के माध्यम से किया है।
जी। हम्म। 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 जी जी। हम्म।
ये एक अच्छी कविता का प्रमाण है।
वाह डॉक्टर तिवारी, आपने मंगलेश जी की इस कविता की जो व्याख्या प्रस्तुत की है, जो विश्लेषण किया है, वो हमारे विद्यार्थियों के लिए, सबके लिए बहुत उपयोगी और बहुमूल्य है और इससे निश्चय ही सब लोगों को लाभ हुआ होगा, ऐसी हमारी आशा है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद डॉक्टर साहब, नमस्कार।
नमस्कार।
साथियों, अभी डॉक्टर अजय तिवारी ने Manglesh Dabral की कविता Sangatkar से जुड़े जिन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर प्रकाश डाला है, वह हमारे विद्यार्थियों के लिए न केवल ज्ञानवर्धक और उपयोगी है, बल्कि कविता संबंधी उनकी समझ को नए आयाम और विस्तार प्रदान करता है।
कविता की समझ उनकी पुख्ता हुई है, इसमें संदेह नहीं है। फिर भी आप लोगों के मन में कोई प्रश्न और जिज्ञासा हो तो आप लोग अपने साथियों और अपने शिक्षक शिक्षिकाओं से चर्चा करें और हमें भी पत्र लिखें। हमारा पता है संयुक्त निदेशक C I E T, Chacha Nehru Bhawan, N C E R T, Shri Arvind Marg, New Delhi एक एक शून्य शून्य एक छः। साथियों, अब हमारा कार्यक्रम यहीं संपन्न होता है। अगले कार्यक्रम में एक अन्य।